हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Bathoa GOSHT, जो बनाने में आसान होता है और वो शलजम गोश्त से भी ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इसके लिए मैंने लिया एक किलो बथुआ, उसे मैंने अच्छे से धोकर पानी छान कर रख दिया था। ये देखिए, जब इसका पानी खुश्क हो गया तब मैंने इसे नाइफ़ की हेल्प से इसको कट कर लिया। दूसरा मैंने एक कुकर लिया, मैंने ढाई सौ ग्राम इसके अंदर ऑयल डाला, एक कटी हुई प्याज डाली, एक चम्मच ज़ीरा डाला, आधा टुकड़ा दालचीनी का डाला, आधा टुकड़ा मैंने जावित्री का फूल डाला, पाँच लौंग, पाँच हरी इलायची और एक तेजपात का पत्ता डाल के मैंने उसका तड़का लगा लिया। जब हमारी प्याज लाल हो गई तब हमने उसके अंदर डाला लहसुन अदरक का पेस्ट, उसे भी हमने दो से तीन चम्मच, और फिर उसके बाद डाली एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक और दो हमने डाले कटे हुए टमाटर और उसे बहुत अच्छी तरह हमने भून लिया। जब तक टमाटर गल नहीं गए और हमारी ग्रेवी ने तरी नहीं छोड़ दी तब तक हमें उसे पकाना है। फिर हमें इसके अंदर डालना अपना कटा हुआ बथुआ। बथुआ हमने काट के रख लिया था, एक किलो बथुआ था हमारा। फिर हमें उसके अंदर डालना एक चम्मच नमक और हमें उसे चलाते हुए बहुत अच्छे से अच्छे से मिलाने के बाद हमें फिर इसे सीटी लगने को रख देना है तकरीबन दो। दूसरी तरफ
ये देखिए, ये हमने लिया है मटन। हमारा मटन था एक किलो, इसे हमने अच्छे से धोकर और इसको पानी छानने के लिए रख दिया था। दूसरी तरफ हमने क्या करा, एक फ्राई पैन लिया, उसके अंदर मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला तकरीबन सौ ग्राम के करीब। फिर हमने उसके अंदर अपना मटन फ्राई कर लिया जब तक उसका कलर नहीं बदल गया। पाँच से दस मिनट लगेंगे हमें इसमें और इसकी हीक भी निकल जाती है, अच्छी स्मेल जो आ रही होती है वो भी निकल जाती है। जब ये हमारा फ्राई हो जाए और हमारे बथुए में दो सीटी आ जाएं, जब कुकर का ढक्कन खोलने के बाद आपको इसके अंदर अपना ये फ्राई हुआ मटन मिला देना है अच्छे से। ये देखिए हमारा बथुआ कितना अच्छे से गल गया है। इसके अंदर हमें अपना फ्राई किया हुआ मटन मिला देना है। फ्राई होने में जो मटन आपका पानी छोड़े वो भी आपको इसी के अंदर मिला देना है। फिर उसके अंदर आपको डालना है दही। हमारा दही होगा तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम। और इसे तकरीबन दो से तीन मिनट तक चलाने के बाद मीडियम फ्लेम पर हमें फिर से इसे सीटी लगने को रख देना है तकरीबन दो।
दो सीटी में हमारा मटन बहुत अच्छे से गल जाएगा और बथुआ भी आपस में दोनों आपस में बहुत अच्छे से मैश हो जाएंगे। जब हमारा मटन गल जाए तब सीटी निकलने के बाद हमें डालनी है इसके अंदर दो टीस्पून के बराबर कसूरी मेथी और इसे पाँच मिनट तक फिर से पकाना है। ये देखिए, ऊपर से डालना है हमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये देखिए, तैयार हो गया हमारा bathoa GOSHT। Bathoa GOSHT खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। आप इसको चावल के साथ भी खा सकते हैं, तंदूरी।
तंदूरी रोटी के साथ भी खा सकते हैं, मक्का की रोटी के साथ भी खा सकते हैं, जिससे मर्जी चाहे आप खाइए, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।